नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gharelu Desi Nuskhe चैनल में। दोस्तों, आज की अपनी चर्चा का विषय होगा मधुमेह है या डायबिटीज़ रोग को किस प्रकार से अपन कंट्रोल कर सकते हैं, रोक सकते हैं या फिर डायबिटीज़ को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, डायबिटीज़ के लगभग इस संसार में आधे लोग प्रभावित हैं। डायबिटीज़ या मधुमेह रोग ब्लड में शर्करा की मात्रा के बढ़ जाने से या फिर शर्करा की या इंसुलिन की मात्रा कम होने से ब्लड शुगर कम या ज़्यादा हो सकता है। दोस्तों, ब्लड शुगर के कम या ज़्यादा होने पर अपन ऐसा कौन सा नुस्खा है जिसको अपना करके अपने ब्लड शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं, उसके लेवल को बनाए रख सकते हैं। दोस्तों, मेथी के बारे में तो आप सभी अच्छे से परिचित होंगे। मेथी भारतवर्ष में हर घर में मसालों के रूप में भी प्रयोग की जाती है, साथ ही अन्य कई बीमारियों में भी यह बहुत काम आती है। तो दोस्तों, आज देखते हैं कि मेथी के द्वारा जो sugar ki bimari है, मधुमेह का रोग है, इसको किस प्रकार से कंट्रोल कर सकते हैं, जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। आज मैं इस मेथी के दो प्रयोग बताने वाला हूँ आपके, एक मेथी का और दूसरा मेथी के पीसे हुए पाउडर का। इसके लिए अपन को करना क्या है इसके बारे में जानते हैं। रात को सोते समय, रात को सोते समय दो चम्मच मेथी और एक गिलास पानी का, दो चम्मच मेथी को रात को सोते समय पानी में डाल देंगे, पानी में भिगो देंगे। जब ये रात भर भीग जाएगी और अच्छे से ये फूल जाएगी तो दोस्तों भूखे पेट बिना कुछ खाए पिए अपन ने इस पानी का सेवन करना है। मेथी फूलने के बाद में इसका खारापन भी कम हो जाएगा और आपको खाने में भी ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी। तो आपने सुबह सुबह भूखे पेट दाना मेथी और इस पानी का सेवन करना है। मेथी को चबाते चबाते आपको खाना है और इसके पानी का भी आपने सेवन करना है। इस प्रकार से आप रोज़ाना भूखे पेट इसका सेवन करें, आपको निश्चित रूप से ब्लड शुगर का जो लेवल कम या ज़्यादा होता है उसमें आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर दोस्तों दूसरे प्रयोग की बात करें अपन, तो दाना मेथी को बिल्कुल चूर्ण के रूप में पीस लेंगे या दाना मेथी का अपन पाउडर बना लेंगे और इस पाउडर का आपने सुबह सुबह खाली पेट पानी के एक गिलास के साथ में या फिर दूध के एक गिलास के साथ में एक चम्मच का आपने सेवन करना है। दोस्तों, अगर आप ये आयुर्वेदिक नुस्खे रोज़ाना अप्लाई करते हो, रोज़ाना अपनाते हो तो आपको डेफिनेटली ब्लड शुगर को बढ़ने से या फिर इसका लेवल घटने में आपको बहुत लाभ मिलेगा। ये बिल्कुल आपके ब्लड शुगर की जो समस्या है उसको बिल्कुल कंट्रोल में रखेगा। तो दोस्तों, आप ये नुस्खा ज़रूर आजमाएं, स्वस्थ रहिए। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें।